हेलो ऑल, तो आज हम स्टार्ट करेंगे Question 07 से, जिसमें हमें स्मॉलेस्ट divisor जो कि है least common multiple and GCD जो कि है Greatest Common Divisor, ये दो हमें निकालना है। सो ये तो बेसिकली दो नंबर्स लेने हैं और फिर उसका LCM एंड GCD कैसे निकालना है वो देखेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं प्रोग्राम के साथ। एंड तो हमें मेनली LCM and GCD निकालना है, जो कि least common multiple and greatest common divisor. Greatest मतलब सबसे बड़ा divisor जो दोनों को डिविजिबल करता है, एंड लीस्ट कॉमन मल्टीपल मतलब लीस्ट कॉमन divisor भी बोल सकते हैं, स्मॉलेस्ट कॉमन divisor जो कि दोनों नंबर को डिवाइड करता है। Let's say हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, a equal to and b equal to let's say 24 and 18। चलो, तो लीस्ट कॉमन मल्टीपल क्या करेगा, ट्वेंटी फोर एंड 18 को साइड बाय साइड रख लेते हैं एंड फैक्टराइज। सो 2 से होता है, हाँ, सो टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर, टू नाइन ज़ा एटीन। सो ये लीस्ट कॉमन मल्टीपल, तो दोनों के कॉमन सबसे छोटा वाला नंबर जो है, मतलब 1 से बड़ा होगा वो ऑफ कोर्स। सो जो 1 से बड़ा uh, एक मल्टीपल है जो दोनों में कॉमन है, तो वो क्या है, 2 है यहाँ पे। सिमिलरली GCD क्या है कि सबसे लार्जेस्ट, तो यहाँ पे अगर देखें तो सेम 24 एंड 18, तो अभी इसे टू टू ट्वेल्व ज़ा टू नाइन ज़ा, फिर 3 हो गया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर वापस ये टू टू ज़ा टू वन ज़ा, तो ये 3 वैसे ही कैरी फॉरवर्ड होगा और ये थ्री वन ज़ा, तो ये होगा। आ, अगर देखें तो इसमें ये दो कॉमन था, मतलब ये दोनों को डिवाइड कर रहा था, मतलब इसे कैसे नॉर्मली निकालते हैं ये तो मतलब क्विक वे है। तो इसमें से कैसे दिख रहा है कि अगर yes let me change my colour, तो ये देखो ये 2 दोनों को डिवाइड कर रहा है, कलर चेंज ही नहीं हुआ। आ, हाँ, तो ये 2 दोनों को डिवाइड कर रहा है, 3 दोनों को डिवाइड कर रहा है। अब ये 2 सिर्फ इंडिविजुअल 4 को डिवाइड कर रहा है, तो मतलब इन दोनों को कॉमनली कौन सा डिवाइड कर रहा है, 2 इंटू थ्री जो कि है 6। तो सबसे बड़ा दोनों का जो आ, ये है Greatest Common Divisor जो है वो 6 है, क्यों? क्योंकि बाकी कोई दोनों में कॉमन नहीं है। सो अगर वो देखें इसको एक्चुअली निकालते कैसे, ये तो क्विक मेथड हो गया, बट नॉर्मल मेथड में कैसे निकालते हैं। सो 24 सेपरेट एंड 18 सेपरेट, तो यहाँ पे आएगा टू ट्वेल्व ज़ा, टू सिक्स ज़ा, टू थ्री ज़ा, थ्री वन ज़ा, और यहाँ पे आएगा टू नाइन ज़ा, थ्री थ्री ज़ा, थ्री वन ज़ा। तो अभी इन दोनों में कॉमन कौन से, तो टू टू कॉमन है, और एक टू है क्या नहीं, और एक टू है क्या नहीं, थ्री कॉमन है। तो ऐसे कॉमन करके जो दोनों कॉमन है वो लेके ये ऐसे जीसीडी निकलता है। सिमिलरली LCM तो हमने देख लिया, लीस्ट कॉमन कैसा है कि दोनों में कॉमन कौन से आते हैं, वो भी सिमिलर है समवॉट। सो 24 एंड 18 होगा। तो जैसे हम फैक्टराइज कर रहे थे, सो 2 से अगर दोनों जा रहे हैं, टू ट्वेल्व ज़ा टू नाइन ज़ा, तो ये वही के वही होगा। लेट से एक दूसरा नंबर जो है 18 के बजाय लेट से अगर वो 17 होता तो क्या होता कि इसका जो है, हम्म, इसका जो लीस्ट कॉमन मल्टीपल है वो 1 आता। क्यों? क्योंकि प्राइम नंबर को सिर्फ 1 और वो खुद से डिवाइड होता है। तो इसमें कैसा है कि दोनों को कॉमन मल्टीपल, सबसे छोटा वाला कॉमन मल्टीपल क्या आता, फिर 1 ही आता, क्योंकि दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है। सो वन ट्वेंटी फोर ज़ा एंड वन सेवनटीन ज़ा, क्योंकि 17 एक प्राइम नंबर है। तो least common multiple of a prime number and मतलब प्राइम नंबर अगर एक भी हो तो वो उसका ये आता है 1 LCM. तो अगर ये सब तो हो गया नॉर्मली कैलकुलेट वगैरह कैसे करते हैं और वो सब अ, कैसे करते हैं, बट तो चलो देखते हैं कि ये प्रोग्रामेटिकली कैसे अ, इसे हम सॉल्व कर सकते हैं। सो लेट्स से मेरे पास ए एंड बी दो नंबर है, लेट्स से ए फाइव है एंड बी नाइन है। तो अगर मुझे LCM ढूंढना है तो LCM क्या है कि लीस्ट लीस्ट सबसे छोटा। तो अगर मैं देखूँ ए के डिवाइजर्स वन से लेके फाइव तक में होंगे एंड बी के डिवाइजर्स वन से लेके नाइन तक में होंगे। तो अगर मैं देखूँ लीस्ट नंबर जो है, मतलब अगर ये दोनों, ये मेरी रेंज है वन से लेके फाइव एंड वन से लेके नाइन, तो मुझे कंसिडर कौन सी करनी पड़ेगी इन दोनों में से। सो मैं कंसिडर करूँगा वन से लेके फाइव, क्यों? क्योंकि इसमें लीस्ट वाला नंबर होगा। सी वन से लेके नाइन में भी लीस्ट नंबर हो सकता, बट वो लाई करेगा फाइव से पहले वाले में, मतलब ये रेंज में ही लाई करेगा, क्योंकि फाइव से अगर कोई नंबर बड़ा हो गया तो वो फाइव को डिवाइड ही नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए हम क्या स्टार्ट करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे वन से लेके मिन ऑफ जो कुछ ए एंड बी है उसका मिन लेके हम स्टार्ट करेंगे। अ, मतलब ए से लेके min of A and B तक जाएँगे और इसमें से जो कोई फर्स्ट फर्स्ट जो कोई डिवाइज़र मिलेगा वो हमारा LCM हो जाएगा, डिवाइज़र जो दोनों को डिवाइड करे, फर्स्ट डिवाइज़र डिवाइडिंग बोथ।
ओके, पहला ऐसा divisor जो दोनों को डिवाइड करें वो हो जाएगा हमारा LCM. सिमिलरली अगर देखें जीसीडी के लिए क्या करना पड़ेगा, Greatest Common Divisor. ग्रेटेस्ट है मतलब लेट्स से सेम वन से लेके फाइव एंड वन से लेके अगर नाइन लूँ तो इसमें क्या होगा, सेम Greatest Common Divisor भी जो है वो min of A and B के अंदर लाई करेगा। क्यों? क्योंकि अगर फाइव से लेके नाइन वाली रेंज देखें तो इसमें अगर लाई भी करे तो वो फाइव को डिवाइड ही नहीं करेगा। तो इसीलिए हमें क्या करना है कि वन से लेके मिन यही हमारा रेंज होगा, बट हम इस बार क्या करेंगे, हमें ग्रेटेस्ट वाला चाहिए। सो अगर हम वन से लेके मिन में जाएंगे तो लेट से वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव, तो लेट से टू भी डिविजिबल हो रहा है, मतलब एक हाइपोथेटिकल केस एज्यूम कर रहे हैं हम जहाँ पे टू भी डिवाइड हो रहा है, फोर भी हो रहा है एंड फाइव भी हो रहा है। तो इस केस में कैसा है कि हमें ये ऐसे करते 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 जाके जो लास्ट वाला है वो पकड़ना पड़ेगा क्योंकि हमें ग्रेटेस्ट चाहिए। बट लेट से कि कंपलसरी तो नहीं है कि हमें वन से स्टार्ट करना है, लेट से हम फाइव से स्टार्ट करें और वन तक आए, तो फाइव से स्टार्ट करके वन तक आएंगे तो जो पहला वाला मिलेगा, अगर हम रिवर्स में आते समय जो मुझे पहला वाला मिलेगा वो ग्रेटेस्ट होगा। सो सिंपल है, अगर जीसीडी मुझे फाइंड आउट करनी है तो मैं इंस्टेड ऑफ वन से लेके जाने के बजाय मैं min of A and B से स्टार्ट करूंगा अप टू वन, एंड जो भी पहला Divisor जो दोनों को डिवाइड करें वो मेरा जीसीडी होगा। सिंपल। तो ऐसे हमें करना है। तो चलो बढ़ते हैं अपने कोड की तरफ एंड स्टार्ट करते हैं अपना प्रोग्राम। तो मुझे पहले एक फाइल क्रिएट करने दो जो कि होगा Q seven dot C and अपना जो स्टैंडर्ड टेम्पलेट है वो include stdio dot h and then int main return zero and चलो। सो अपने को दो ए एंड बी वैल्यूज चाहिए, so int a comma b दो ले लिए। तो अभी मुझे स्कैन एफ करना है तो मैं ले लेता हूँ मॉडुलस आई एंड चलो स्पेस सेपरेटेड ले लेते हैं ए एंड बी। तो ampersand a and ampersand b, तो इसके पहले मेरे को वो बताना भी पड़ेगा कि स्पेस सेपरेटेड दे देना, तो मैं डाल देता हूँ एंटर स्पेस सेपरेटेड, enter to number and डाल देते हैं स्पेस सेपरेटेड एंड मिल जाएगा हमें वो स्पेस सेपरेटेड। उसके बाद हमें करना क्या है, प्रिंट एफ, हम क्या करेंगे LCM of ए जो कुछ है एंड बी जो कुछ है इज जो कुछ वैल्यू आएगी वो इंटीजर। तो डॉट एंड न्यू लाइन, तो कैसे कर सकते हैं, ए कॉमा बी एंड एक फंक्शन बनाएंगे LCM of a comma b. Cool. तो कंट्रोल एल से मैं पूरा लाइन कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे वापस पेस्ट कर देंगे एंड इंस्टेड ऑफ LCM अभी GCD, GCD of I and मतलब इंटीजर, दो integer A and B is equal to GCD of ये। तो चलो स्टार्ट करते हैं इंट LCM एंड ये integer A and integer B लेगा। हमने क्या बोला था, फॉर हम लोग स्टार्ट करेंगे int I equal to 1 से, and yes, so I is less than, uh, let's say 2 से स्टार्ट, मतलब हम 2 से स्टार्ट करने वाले थे क्योंकि 1 तो होगा ये हमें पता है। तो हम क्या करेंगे, for I equal to 2, I is less than, uh, less than चलो इक्वल टू दे देते हैं min of a comma b, जो भी मिनिमम है, आई प्लस प्लस। मिन के लिए आई गेस हमें कोई एक लाइब्रेरी इंक्लूड करनी पड़ेगी, बट, um, लेट्स से अपन एक खुद से ही बना देंगे min int a comma a comma int b and if a is greater than b तो return, sorry if a is greater than b तो b रिटर्न होगा, एल्स रिटर्न होगा a। चलो ये भी सही है। आ, तो यस, ये अभी फ़िलहाल के लिए कमेंट आउट करते हैं ताकि एरर में हमें हेडर फाइल जो इंक्लूड करना है वो पता चले। मैं अभी भूल चुका हूँ वो अभी के लिए, बट ठीक है। चलो LCM, फिर हम क्या बोलेंगे, हम्म, कि चलो इसमें एक इशू आएगा वो मैं बताता हूँ कैसे करना है हैंडल, बट अभी के लिए 2 से लेके min of A and B, ठीक है, आई प्लस प्लस, और हमें चेक क्या करना है, if a mod I equal equal 0 है, मतलब ये डिवाइड कर रहा है ए को, and and b mod I equal equal 0, मतलब दोनों डिवाइड हो रहे हैं, तो हमें मिल चुका है, हम रिटर्न कर देंगे जो कुछ आई है वो। एल्स हम क्या रिटर्न करेंगे, 1, क्योंकि हमें पता है बाकी कुछ करे ना करें 1 रिटर्न कर देगा। तो ये हो गया LCM. तो हम यहाँ पे डायरेक्टली रिटर्न क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जो भी लीस्ट वाला मतलब जो भी सबसे छोटा वाला मिलेगा वो हमें डायरेक्टली रिटर्न करना है। बट अगर सब एग्जीक्यूट हो गया बट कोई मिला ही नहीं तो हम वन रिटर्न कर देंगे ऐसे। हम्म, तो ये हो गया LCM. जीसीडी भी समवॉट सिमिलर होगा, तो चलो LCM के बजाय GCD and instead of I I equal to होगा min of A and B से एंड वो जाएगा I should be greater than zero, sorry greater than one, greater than equal to, क्योंकि वन भी हो सकता है जीसीडी ऑफ टू मतलब प्राइम नंबर्स होंगे तो उनका जीसीडी वन आएगा। तो greater than equal to and क्या करना है कि इफ़ ये, हाँ तो यहाँ पे रिटर्न वन की कंडीशन देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे वन आ चुका है। तो यहाँ पे जब भी ए मॉड वन होगा और बी मॉड वन होगा तो वो ज़ीरो ही आ जाएगा। सो रिटर्न आए मतलब लास्ट में जाके अगर कुछ ना वैल्यू मिला तो वन तो आ ही जाएगा। सो यस, सेव करते हैं एंड एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो यहाँ पे मिन, सो सी मिन वाला मैंने बोला था कि मिन के लिए कुछ ये करना पड़ेगा। सो यस, तो हम ये अनकमेंट कर देते हैं एंड एग्जीक्यूट। तो एंटर टू नंबर पूछ रहा है वो, लेट से मैं डाल देता हूँ ट्वेंटी फाइव एंड फाइव। तो अगर देखें तो LCM of twenty five and five is five and GCD भी फाइव है। तो चलो दूसरा नंबर डाल के देखते हैं, ट्वेंटी फाइव एंड नाइनटीन के। तो ये देखो टाइम ले रहा है थोड़ा। आ, आ, ओके, यहाँ पे एक इशू है मेनली। तो क्या हो रहा है कि मैं मिन ऑफ इससे स्टार्ट कर रहा हूँ और आई प्लस प्लस कर रहा हूँ, जो कि मुझे आई माइनस माइनस करना है। So I minus minus save, तो भी ये चला कैसे, ठीक है वो बाद में एक्सप्लोर कर लेंगे, बट अभी के लिए ट्वेंटी फाइव एंड नाइनटीन, और ये देखो नाइनटीन, यस नाइनटीन प्राइम नंबर है, इसके लिए वन आ रहा है LCM और जीसीडी दोनों। सो लेट्स से ट्वेल्व एंड एटीन डालते हैं, तो ट्वेल्व एंड एटीन का LCM है टू, जीसीडी है सिक्स। तो यस, जीसीडी का और एक मेथड भी होता है यूक्लिडियन जीसीडी फाइंड आउट करना, sorry Euler's GCD I guess. तो ऑयलर ने एक एल्गोरिदम दिया था, ऑयलर या यूक्लिडियन दोनों में से एक किसी ने एक जीसीडी फाइंड आउट करने का इजी मेथड दिया था। तो वो अभी के लिए मैं नहीं ले रहा, वो थोड़ा सा और मैथमेटिकली हैवी हो जाएगा, बट या अभी के लिए ये सिंप्लीफाइड वर्जन ताकि मतलब इजीली हम फाइंड आउट कर पाए। तो यस, सो इस क्वेश्चन में इतना ही। LCM और जीसीडी फाइंड आउट करना था, हमने कर लिया, और किसी भी नंबर का ये क- निकाल सकता है। तो या इस क्वेश्चन के लिए इतना ही। मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।